नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं वीरेंद्र शर्मा हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel में लगातार वीडियो सीरीज़ में आज हमारा टॉपिक नंबर रहेगा बयालीस। टॉपिक नंबर बयालीस भी हमारा ग्राफ पर आधारित है, line graph. जैसा कि ग्राफ में सबसे ज़्यादा टॉपिकों का यूज़ होता है, उनमें एक एवरेज, परसेंटेज और अनुपात समानुपात, इन तीन टॉपिकों का आपको अध्ययन करना है। उसके बाद अगर आप ग्राफ पे करेंगे और इसमें कैलकुलेशन आपकी ज़्यादा बनती है, हमारी टेबल, स्क्वायर, क्यूब और संख्याओं को कैंसिल करना, ये आपको काफ़ी अच्छे तरीके से आना चाहिए। तो वीडियो देखने से पहले आप हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। लगातार वीडियो सीरीज आपको दी जा रही है। टॉपिक नंबर आज बयालीस रहेगा। स्टार्ट करेंगे आज का पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए, पहला क्वेश्चन हमारे सामने है। इस तरीके से आपको एक ग्राफ दिया जाता है। ये पूरा ग्राफ हमारा लाइन पर आधारित है। इसमें लाइन दी होती है, इस लाइन को आप रेखा चित्र कहेंगे। तो कंप्लीट आपको लाइन से पहचानना है। क्वेश्चन दिया गया है, नीचे दिए गए ग्राफ में एक रोगी का तीन दिन का तीन घंटे के अंतराल पर लिया गया तापमान दिखाया गया है। इस ग्राफ का अध्ययन करके निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। देखिए, एक रोगी है, उसका प्रत्येक तीन घंटे पे टेम्परेचर लिया जा रहा है, तो उसका टेम्परेचर यहाँ पे अपडेट किया गया है। इधर आपको दिया गया समय तीन बजे, उसके बाद छः बजे, फिर नौ बजे, बारह बजे, पंद्रह बजे, अठारह बजे, इक्कीस बजे और उसके बाद चौबीस बजे। हर तीन घंटे में उस लड़के उस उस रोगी का टेम्परेचर यहाँ पे लिया जा रहा है। देखिए, तीन बजे टेम्परेचर जैसे पचानवे के बाद अगला खाना, एक खाना आपको पहचानना है, पचानवे और एक छियानवे, सत्तानवे, अट्ठानवे, निन्यानवे, सौ। तो इसका अर्थ ये हुआ अगले खाना यानी एक बढ़ गया। अगर हम तीन बजे टेम्परेचर हमसे पूछा जाए तो तीन बजे टेम्परेचर हमें लगाना है छियानवे। हमें छः बजे टेम्परेचर देखना है तो छः बजे टेम्परेचर आ रहा है टोटल सौ। उसके बाद अगर हम नौ बजे देखेंगे तो नौ बजे टेम्परेचर आ रहा है यहाँ पे एक सौ दो, दो खाने का गैप एक सौ दो। अगर हमसे पंद्रह बजे का पूछा जाए तो पंद्रह बजे, पंद्रह बजे आप ध्यान से देखें, पंद्रह बजे, पंद्रह बजे नहीं अठारह बजे लिया गया। अठारह बजे टेम्परेचर आ रहा है इसका दोनों के बीच में, यानी एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, एक सौ तीन टेम्परेचर है। इक्कीस बजे टेम्परेचर दिया गया, इसी तरह चौबीस बजे आपके सामने। तो ग्राफ आप समझ गए होंगे, रोगी का हर तीन घंटे में टेम्परेचर लिया जा रहा है और उस टेम्परेचर का तापमान इधर फारेनहाइट में ज़ीरो, पचानवे, सौ, एक सौ पाँच और ये दिया गया है एक सौ दस। तो पहला क्वेश्चन अब हम इस ग्राफ का स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन।
फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, रोगी का तापमान 9 बजे कितना था। अब देखिए कितने भी बजे आपसे टेम्परेचर पूछ ले तो आसानी से आप कब बता सकते हैं। 9 बजे टेम्परेचर, अगर हम 9 बजे टेम्परेचर देखेंगे रोगी का, 100 के बाद 101, 102, तो 9 बजे रोगी का टेम्परेचर आएगा 102 डिग्री फारेनहाइट। दोबारा देखें 102, यानी कि 9 बजे पूछ रहा है तो 9 बजे देखिए लाइन आ रही है, ये लाइन यहाँ पे आ रही है। तो 9 बजे अगर आप इस पॉइंट को ध्यान से देखेंगे तो 101, 102, तो 9 बजे इस रोगी का टेम्परेचर 102 डिग्री फारेनहाइट बनेगा। किस समय रोगी का तापमान सबसे ज़्यादा था? अगला सवाल है कितने बजे रोगी का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा था। अगर हम रोगी का टेम्परेचर टेम्परेचर देखें तो रोगी का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा, अगर आप रेखा चित्र को देखेंगे तो सबसे ज़्यादा ग्राफ आपका ऊपर जा रहा है। तो रोगी का टेम्परेचर देखिए हमें सीधा सीधा पता चल रहा है कि 12 बजे 12 बजे रोगी का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा है जो कि 106 डिग्री है। 105 से अगले खाने पे जा रहा है 106 डिग्री फारेनहाइट। सबसे ज़्यादा अगर आपसे पूछा जाए तो सबसे ज़्यादा 12 बजे, अगर पूछा जाए सबसे कम कब था तो सबसे कम इस रोगी का टेम्परेचर 3 बजे था। तो सबसे अधिक आपसे पूछा जा रहा है तो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर था हमारा दोपहर 12 बजे। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, किस समय रोगी का तापमान सबसे कम था? कितने बजे रोगी का तापमान सबसे कम था? अब रोगी का सबसे कम तापमान जैसा कि हम क्लियर पीछे कर चुके हैं 3 बजे, और 3 बजे कितना था? 96 डिग्री, तो 96 डिग्री फारेनहाइट बनेगा। तो किस किस समय रोगी का टेम्परेचर सबसे कम था? तो सबसे कम टेम्परेचर 3 बजे था जो कि 96 डिग्री फारेनहाइट हमारा बनेगा। समय पूछा जाए 3 बजे, पूछा जाए कितना था, यानी 96 डिग्री फारेनहाइट। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन है 12 बजे से 14 बजे के बीच तापमान में कितने डिग्री का अंतर था? 12 बजे से 14 बजे, यानी 12 से 14 के बीच में आप पूछा जा रहा है कितने डिग्री का अंतर था। तो 12 बजे 12 बजे 12 बजे इसका तापमान था 106, 106। अब 12 बजे 106 था और उसके बाद है 14 बजे। अगर ये 14 बजे टेम्परेचर देखा जाए, 12 के बाद 14 बजे इसका टेम्परेचर आ रहा है यहाँ पे, और इस लाइन को देखेंगे तो ये बनेगा 104, 104। वापस दोबारा ध्यान से देखें, चलो ब्लैक पेन ले लेते हैं यहाँ पे। अगर हम यहाँ पे देखें क्वेश्चन में 12 बजे, तो 12 बजे अगर आप टेम्परेचर देखोगे तो 12 बजे टेम्परेचर आ रहा है 106। उसके बाद 14 बजे, 14 बजे देखिए इससे पहले 14 बजे अगर आप टेम्परेचर आपने देखा है तो 14 बजे इसका टेम्परेचर आ रहा है 104। दोनों में अंतर आएगा 2, इन दोनों में डिफरेंस आ रहा है हमारा, माइनस करेंगे तो 2, तो 2 डिग्री फारेनहाइट आंसर बनेगा। ऑप्शन नंबर रहेगा इसमें सी। नेक्स्ट, देखिए आपने देखा है ग्राफ बिल्कुल इजी है, हर टाइप का ग्राफ मैं अपनी वीडियो में लेके आता हूँ। हमारे एस चांद का ऑफिशियल YouTube channel के साथ आप जुड़े हैं, हर टाइप का क्वेश्चन आपको मिलेगा।
अगला क्वेश्चन है 9 बजे से 21 बजे तक। अगर हम 9 बजे से देखें तो 9 बजे तापमान इसका 101 था, 102, 9 बजे तापमान 102 था। दोबारा ध्यान से देखिए, इसका तापमान 9 बजे, 9 बजे इसका तापमान यहाँ पे आ रहा है 102 और 21 बजे, 21 बजे इस लड़के का तापमान 106 है। तो 102 और 106, 102 और 106 में डिफरेंस हमसे पूछा जा रहा है। तो 102 और 106 का डिफरेंस हमारा बनेगा 4 डिग्री फ़ारेनहाइट। हमें एक क्वेश्चन दिया जाता है, उसमें हमसे लगातार 4 क्वेश्चन या 5 क्वेश्चन इसमें पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट, अब देखिए अगला ग्राफ आपके सामने है। इस ग्राफ को समझने की कोशिश करें आप, पूरा ग्राफ पहले समझना है, उसके बाद हम अपने क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। 11 से 15 तक, अगले आपके 11 से 15 तक यहाँ चार क्वेश्चन दिए गए। इन चार क्वेश्चन से ही आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन दिया गया, नीचे दिए ग्राफ में कंपनी के पिछले छः वर्षों के इनकम और खर्च के दो ग्राफ दिए गए। पिछले छः वर्षों में क्वेश्चन दिया गया, पिछले छः वर्षों में देखो, पिछले छः वर्षों के इनकम और खर्च के दो ग्राफ दिए गए, इनका अध्ययन करना है। अब देखिए इसमें दो लाइन आपकी चल रही है, हमारी दो लाइन चल रही है। एक तो कंप्लीट आपका कंप्लीट हाईलाइट हो रही है, ये कंप्लीट हाईलाइट है। एक आपका डॉट डॉट में लाइन चल रही है इस तरीके से। तो ये लाइन आपकी खर्च वाली है, लिखा हुआ है जो स्टार वाली लाइन है ये स्टार वाली लाइन है, ये तो खर्च वाली है। दूसरी हमारी ब्लैक डॉट, ब्लैक डॉट वाली जो लाइन है वो इनकम वाली, ये इनकम दर्शा रहा है और ये खर्च दर्शा रहा है। इधर दिया गया आय और व्यय करोड़ रुपए में, ये आपका करोड़ में 2004, 5, 6, 7, 8, 9। जैसे अगर हम 2009 में देखें, 2004 में देखें, एक कंपनी की इनकम अगर हम 2004 में देखें तो साढ़े चार सौ, ये करा करोड़ में, ये साढ़े चार सौ करोड़ है, साढ़े चार सौ करोड़ है। और इसका खर्च देखें तो 300 करोड़ है। अगर हम इसका इनकम देखें साढ़े चार सौ, खर्च देखें तीन सौ, तो इसका मतलब इस कंपनी के पास बच रहे हैं डेढ़ सौ करोड़। 2005 में अगर आप देखेंगे 400 और यहाँ देखेंगे 250, तो 400 और 250 का अंतर देखेंगे तो ये बचेगा हमारा डेढ़ सौ करोड़। 2006 में देखेंगे साढ़े तीन सौ और ये इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में आएगा 225। अगर बिल्कुल मिडिल में है तो आपको इनका औसत निकालना है 200 और साढ़े चार सौ बटे दो, साढ़े चार सौ बटे दो बनेगा 225। तो इस तरीके से आपको ये ग्राफ पहचानना है। तो हमने देखा कि अगर इनकम की बात करेगा तो ब्लैक डॉट है, और अगर खर्च की बात हो रही है तो स्टार बना के और हल्की लाइन में जो दिया गया है ये आपका खर्च का है। तो स्टार्ट करेंगे इसके अगले क्वेश्चन। देखिए इसका पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है इसका, किन दो वर्षों में खर्च का योग वर्ष 2009 की आय के बराबर है। देखिए वर्ष 2009 की आय के बराबर है। अगर हम वर्ष 2009 की इनकम देखें, वर्ष 2009 की इनकम देखेंगे तो ये देखिए इन दोनों के बीच में जा रहा है चार सौ पिछहत्तर है, चार सौ पिछहत्तर इनकम है।
ये आपको ध्यान से देखना है। क्वेश्चन को पहले समझेंगे, किन दो वर्षों के खर्च का योग, किन दो वर्षों के खर्च का योग 2009 की इनकम के बराबर है। अब 2009 में अगर हम इनकम देखेंगे तो दोनों के मिडिल में आ रहा है, जो कि आएगा हमारा 475 करोड़। अब हमें चेक करना है जिस ऑप्शन में खर्च का योग हमारा 475 करोड़ बनेगा, ये आपका आंसर निकलेगा। 2005, 2005 में अगर हम खर्च देखें, खर्च है 250, ये 250 है। और 2010 में ध्यान से देखें क्वेश्चन में 2010, 2009, इसको 9 कर लीजिए आप, 2009, 2009 में अगर आप खर्च देखेंगे तो ये आ रहा है 400। तो इन दोनों का योग देखिए इससे ज़्यादा है, गलत। 2006, 2006 में अगर आप खर्च देखेंगे तो दोनों के मिडिल में 225, और 2008 में अगर आप देखेंगे तो 2008 में हमारा ये बनना है 150। इन दोनों का अगर आप योग करेंगे तो 375 बनेगा, जबकि हमें चाहिए 475 करोड़। 475 नहीं बना। ऑप्शन नंबर तीसरा ट्राई करते हैं, 2005। 2005 में देखेंगे तो 250, 250 करोड़, और 2007 में देखेंगे तो दोनों के बीच में 375, तो इनका योग भी ज़्यादा आ रहा है। 2005, 2005 में अगर हम देखेंगे तो 250, 250 और 2006, 2006 में देखिए इन दोनों के बीच में है 225। अगर हम इन दोनों के खर्च को जोड़ेंगे तो ये बराबर 475। इसका अर्थ ये हुआ इस सवाल का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। कह रहा है एक वर्ष की इनकम और शेष दो वर्षों के खर्च के बराबर है, जो कंडीशन आपको समझाई गई है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, 2005 से वर्ष 2006 में खर्च में कितने परसेंट की गिरावट आई है? क्वेश्चन दिया गया आपको 2005 से 2006 में खर्च में कितने परसेंट की गिरावट आई है। तो 2005 से लेके 2006, 2005 में खर्च देखेंगे, 2005 में खर्च हमारा आ रहा है, 2005 में देखिए खर्च आ रहा है 250, यहाँ 250 आ रहा है। और 2006, 2006 में अगर हम खर्च देखेंगे तो इन दोनों के बीच में 225, ये 225 है। तो कहता है पहले 250 करोड़ खर्च हो रहे हैं और जिस वर्ष की बात कर रहा हूँ उसमें 225 करोड़ यहाँ पे खर्च हो रहे हैं। तो 250 से 200 यानी कि 250 से 250 से 225, पहले हमारा 250 था, अब रह गया 225। कह रहा है इस क्वेश्चन में कितने परसेंट की गिरावट आई है। तो अगर हम गिरावट देखेंगे तो हमारी गिरावट देखिए ध्यान से 25 करोड़ की गिरावट है और पहले वाला हमारा नीचे आएगा 250, परसेंटेज के लिए 100 से गुना। इसको 10 से डिवाइड कराएंगे और 0 से 0 खत्म, तो ये आएगा हमारा 10%। तो इस सवाल का आंसर हमारा रहेगा option number B. Question number next, दिए गए वर्षों में से कितने वर्षों का व्यय दिए गए वर्षों के औसत इनकम से ज़्यादा रहा है। हमें सबसे पहले यहाँ पे औसत निकालना है। औसत बराबर होता है कुल योग बटे कुल संख्या। तो सबसे पहले हमें औसत करना है।
वो कह रहा है कितने वर्षों में व्यय, पहले व्यय कितने वर्षों में व्यय वर्ष सभी वर्षों के औसत व्यय। तो सबसे पहले आपको औसत व्यय निकालना, औसत खर्च। तो औसत खर्च के लिए देखिए आपका ये वाली लाइन खर्च वाली तीन सौ, ये तीन सौ है। अगले साल अगर आप खर्च देखेंगे, इस साल तीन सौ हो रहा है, इसके बाद देखिए ये इसके सामने ढाई सौ, ढाई सौ आएगा। इसके बाद आएंगे हम दो हज़ार छः पे, दो हज़ार छः में खर्च है दो सौ पच्चीस, दोनों के बीच में है तो दो सौ पच्चीस। दो हज़ार सात में देखेंगे खर्च तो ये आएगा तीन सौ पिछहत्तर, तीन सौ पिछहत्तर आ गया। दो हज़ार आठ में अगर हम खर्च देखेंगे तो डेढ़ सौ आएगा, ये डेढ़ सौ आ गया, डेढ़ सौ। और दो हज़ार नौ में अगर हम खर्च देखेंगे तो ये चार सौ आएगा। वापस दोबारा ध्यान से देखिए, दो हज़ार चार में तीन सौ, दो हज़ार पाँच में ढाई सौ, फिर आ रहा है दो सौ पच्चीस, फिर आ रहा है हमारा तीन सौ पिछहत्तर, उसके बाद आ रहा है यहाँ पे डेढ़ सौ और सबसे आखिरी में आ रहा है हमारा चार सौ। अब हमसे पूछा जा रहा है इनका एवरेज बताइए। देखिए एवरेज होता है सभी को जोड़ेंगे आप और जितने भी वर्ष है तीन चार पाँच छः सभी को जोड़ के छः से डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले सभी को जोड़ें, इनको जोड़ेंगे साढ़े पाँच सौ, इन दोनों को प्लस करेंगे छः सौ, पाँच सौ, छः सौ, इन दोनों को प्लस करेंगे तो ये बनेगा हमारा साढ़े पाँच सौ। तो इन्हें प्लस करेंगे ज़ीरो, पाँच और पाँच दस, पाँच पाँच दस छः सोलह और एक सत्रह, सत्रह बटे पाँच, पाँच यानी टोट कुल हमारे पास तीन और तीन छः है, छः दूनी बारह, पाँच बचा, छः दूनी बारह, पाँच छः अट्ठे अड़तालीस, दो बचेगा, छः तीन अठारह, तो लगभग दो सौ तिरासी से ज़्यादा। अब हमें देखना है कि दो सौ तिरासी से ज़्यादा इनका एवरेज दो सौ तिरासी और दो सौ तिरासी से ज़्यादा एक तो ये नंबर है दो सौ तिरासी से ज़्यादा, तो दो सौ तिरासी से ज़्यादा इसमें एक तो ये नंबर आ गया, ये छोटा है, दो सौ तिरासी से छोटा है, ये दो सौ तिरासी से छोटा है, और ये भी हमारा दो सौ तिरासी से छोटा है, और ये दो सौ तिरासी से बड़ा है। तो देखिए हमें ऐसे दो वर्ष यहाँ पे फाइंड हुए हैं जिनका एवरेज इनके इन, इनके औसत से अधिक रहा। तो इस सवाल का आंसर लगाना है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट, कितने वर्षों में खर्च प्रतिशत आय के आधार पर उच्चतम रहा? देखिए खर्च प्रतिशत इनकम के आधार पर ज़्यादा रहा। कितने वर्षों में खर्च प्रतिशत, खर्च प्रतिशत आय के आधार पर ज़्यादा रहा? तो देखिए खर्च की कंपेयर इनकम से करा रहा ज़्यादा रहा। तो एक काम करेंगे, सबसे पहले दो हज़ार चार का डाटा देखेंगे। दो हज़ार डाटा में जो खर्च हुआ है, दो हज़ार चार में जो खर्च हुआ है तीन सौ साढ़े चार सौ में से, तो आपको लिखना है तीन सौ हुआ है साढ़े चार सौ में से।
और गुना सौ। इनका आप एक कंपेयर कराएंगे, ज़ीरो से ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो, पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह तिया पैंतालीस, दो सौ बटे तीन होता है छियासठ सही दशमलव छः छः। तो देखिए हमें इन सारे वर्षों की परसेंटेज निकाल के क्वेश्चन करना है। 2005, देखिए क्वेश्चन में एक तो दिया 2005, हालांकि 2004 ऑप्शन में नहीं, तो जो जो ऑप्शन में दिए आप उन्हीं को ट्राई कर लें। तो हमें ये चार ऑप्शन चेक करने हैं। जैसे 2005 है, 2005 में आदमी ने 250 करोड़ खर्च करे हैं, इनकम है इसमें 400 और गुना करेंगे 100 से, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, चार छिंग चौबीस, चार दूनी आठ, अप्रोक्स आएगा बासठ परसेंट। दूसरा ऑप्शन है 2007। 2007 में देखेंगे तो देखिए दोनों के बीच में तीन सौ पिछहत्तर, तीन सौ पिछहत्तर है और इनकम रही है इन दोनों के बीच में चार सौ, चार सौ पच्चीस। ये दोनों के बीच में, ये इन दोनों के बीच में तीन सौ पिछहत्तर, चार सौ पच्चीस में, परसेंटेज के लिए सौ से गुना, पच्चीस से चार बार, पच्चीस एकम पच्चीस, सत्ते एक सौ पिछहत्तर, तो इनकी गुना करेंगे, पाँच चौक बीस, सात चौक अट्ठाईस और दो तीस, तीस चार दूनी बारह, चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटे सत्रह, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, एक सौ चौदह बचा जीरो एक सौ चालीस, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस। तो ये देखिए लगभग आएगा अट्ठासी परसेंट। इस साल का अगर आप परसेंटेज चेक करेंगे तो अट्ठासी परसेंट बनेगा। इसके बाद 2008, 2008 का देखेंगे तो इनमें बहुत ज़्यादा गैप है, और 2009 का देखेंगे तो 2009 में चार सौ, चार सौ, चार सौ पिछहत्तर में से। तो इस सवाल का देखिए आप अनुमान भी लगा सकते हैं, सबसे कम गैप आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस सवाल का आंसर रहेगा 2007। अगर आप इन चारों को चेक करेंगे, जैसे 2006 का चेक करें, 2006 में देखिए आप 225, दोनों के बीच में 225, साढ़े तीन सौ में से 225 हो रहा है, साढ़े तीन सौ में से गुना सौ, इससे नौ बार, पच्चीस एकम पच्चीस से चार बार, ये हो गया नौ सौ बटे चौदह, दो से सात बार, दो से पचास बार, साढ़े चार सौ बटे सात, सात छिंग बयालीस, तीन बचा और तीस, सात चौक अट्ठाईस, लगभग ये आएगा चौंसठ परसेंट। और लास्ट वाला ऑप्शन आपको दिया है 2006। अगर हम 2006 में देखेंगे, देखिए 2006 का आपने निकाल लिया, इसी तरह आप चारों का चेक करेंगे तो सबसे कम गैप आपको इसी ऑप्शन में मिल रहा है। राइट आंसर इसका बनेगा हमारा दो हज़ार, दो हज़ार सात। नेक्स्ट, वर्ष 2008 से 2009 में पूछा जा रहा है इनकम कितने परसेंट बढ़ी है। क्वेश्चन दिया गया 2008 से 2009, 2008 से 2009 में इनकम कितने परसेंट बढ़ी है। पहले इनकम थी हमारी दोनों के बीच में तीन सौ पिछहत्तर, तीन सौ पिछहत्तर से 2009 में होगी हमारी 400, दोनों का बीच आ रहा है, इन दोनों के बीच है 475।
वापस दोबारा ध्यान से देखें, 2008 से 2009 में इनकम, 2008 में इनकम देखेंगे 375 और ये इन दोनों के बीच में 475, 100 बढ़ी है। 375 से परसेंटेज के लिए 100 से गुना। इसकी कंपेयर कराएंगे 25 से 4 बार, 25 एकम 25 से 5 बार, 5 से 3 बार, 5 से 20 बार, तो 80 बटे तीन, 80 को 3 से डिवाइड कराएंगे 26.6%। तो इस सवाल का आंसर हमारा रहेगा twenty six upon point six percent. तो आप देख रहे हैं क्वेश्चन काफ़ी आसान है, बट इन क्वेश्चनों में कैलकुलेशन हमारी बहुत बड़ी होती है, तो ये कैलकुलेशन ही आपको सिद्ध कर, निकालनी है। नेक्स्ट, चलो अगला ग्राफ आपके सामने है। नेक्स्ट, तो पहले हमें, जैसा कि हमने पीछे भी क्वेश्चन करे, इन क्वेश्चनों को समझते, समझकर फिर इनके क्वेश्चन का सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन दिया गया है, निम्न ग्राफ का सावधानी पूर्वक अध्ययन करके कुछ क्वेश्चनों का आंसर आपको देना है। देखिए इसमें एक तो स्क्वायर है और एक इसमें समचतुर्भुज, यानी कि समचतुर्भुज तिर, तिरछा स्क्वायर आ रहा है। तो ये कहता है ये जो दो चिन्ह है ये एक ही बात हो रही है, ये लाइन आपकी ए है और जो हमारा स्क्वायर है ये वाली लाइन आपकी बी है, इस तरीके से बी दी है, ए बी। इधर दिया गया विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या देखिए ये दोनों नंबर आपको दिए गए हैं, 2010, 2010 में 140, बी में 180, 2011 में 200, 260, इस तरीके से आपको अलग अलग स्टूडेंट दिए गए हैं। 2010 में ए और बी का आंकड़ा दिया गया है, 2011, 12, 13, 14, 1, 2, 3, 4, 5, टोटल 5 कंपनी का डाटा हमारे पास है। क्वेश्चन, वर्ष 2013 में पाठ्यक्रम बी का चयन करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 2013 में पाठ्यक्रम ए में चयन करने वाले विद्यार्थियों की संख्या से कितने परसेंट ज़्यादा है। देखिए आंसर परसेंटेज में पूछा जा रहा है। सबसे पहले आपको भिन्न बनानी है और भिन्न को परसेंटेज में लाने के लिए 100 से गुना करेंगे। तो 2013 में पाठ्यक्रम, 2013 में बी पाठ्यक्रम, 2013 में बी पाठ्यक्रम का देखेंगे तो 500 है, 500 विद्यार्थी। 2013 में पाठ्यक्रम ए, 2013 में पाठ्यक्रम ए में 360, 360। अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है, दोबारा ध्यान से देखें, 2013 में बी का चयन, 2013 में बी का चयन 500 हो रहा है, वर्ष 2013 में ए का चयन, 2013 में ए का चयन 360 की संख्या से कितने परसेंट ज़्यादा है। अब ये कह रहा है ये नंबर इससे कितने परसेंट ज़्यादा है, ये नंबर इससे कितने परसेंट ज़्यादा है। हमसे पूछा जा रहा है नंबर कितने परसेंट ज़्यादा है। ध्यान से देखिए, पहले तीन, 360 से 500, ये 140 ज़्यादा है, और जिस नंबर से कंपेयर करा रहे हैं वो नंबर नीचे आएगा, गुना करेंगे आप 100 से।
जीरो से जीरो खत्म, चार से नौ बार, चार से डिवाइड कराएंगे पच्चीस बार, पच्चीस और चौदह की गुना करें, पच्चीस और चौदह की गुना करेंगे सौ और पच्चीस, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ को नौ से डिवाइड कराएं, नौ, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस, आठ बचा, तो लगभग नौ, अप्रॉक्स उनतालीस के आसपास जो ऑप्शन होगा वो हमारा आंसर होगा। तो इस सवाल का आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। तो इसका सॉल्यूशन करेंगे, अड़तीस पॉइंट कुछ आएगा, लगभग उनतालीस, तो आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट, 2012 में पाठ्यक्रम ए और बी को मिलाकर चयन करने वाले विद्यार्थियों की संख्या 2014 में दोनों पाठ्यक्रम में चयन करने वाले विद्यार्थियों की संख्या के बीच टोटल पूछा जा रहा है डिफरेंस कितना है। ध्यान से देखें, 2012 में पाठ्यक्रम ए और बी को मिलाकर 2012 में ए और बी को अगर हम जोड़ेंगे 380 प्लस 300 तो ये बनेगा 680। 2012 का अगर हम डाटा ऐड करें 380 और 300 टोटल जोड़ेंगे 680। कह रहा है इनकी कुल संख्या वर्ष 2014 में दोनों पाठ्यक्रम 2014 के दोनों पाठ्यक्रम जोड़ेंगे 720, इन दोनों को अगर आप प्लस करेंगे तो ये 720 है, यानी कि 2014 में आप जोड़ेंगे 420 प्लस 300 720। बोला जा रहा है इन दोनों के बीच में अंतर कितना है, तो दोनों का अगर हम डिफरेंस चेक करेंगे तो 40 बनेगा। आंसर हमारा रहेगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, अब देखिए अगला ग्राफ आपके सामने है। अगला ग्राफ रेखा चित्र line graph हमारे सामने है। इस ग्राफ का आपको अध्ययन करना है। नीचे दिए गए रेखिक ग्राफ में विभिन्न शहरों की अभियोग्यता परीक्षा में बैठने वाले विद्यार्थियों की संख्या हजारों में। पहली बात, ये जितने भी पॉइंट दिए गए हैं वो हजारों में दिए गए हैं। इसका ध्यानपूर्वक अध्ययन करके निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब देखिए हमारे पास कुछ यहाँ नीचे शहर दिए गए, ए शहर, बी, सी, डी, ई, हमारे पास पांच शहर दिए गए हैं और ये जितने भी नंबर आपको दिए जा रहे हैं ये सारे हजारों में दिए जा रहे हैं। ध्यान से देखें, अगर ए शहर की बात करेंगे तो चालीस है, बी शहर में साढ़े बत्तीस है, सी शहर में देखेंगे साढ़े सत्रह है, डी में साढ़े बयालीस और ई में पैंतीस, और सारी संख्या अभियोगिता परीक्षा में स्टूडेंट परीक्षा में बैठे हैं और ये जितने भी नंबर आपको दिए जा रहे हैं वो थाउजेंड में दिए जा रहे हैं। अब ग्राफ समझने के बाद हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अगला क्वेश्चन देखें ध्यान से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दिया गया है, शहर डी से अभियोगिता परीक्षा में बैठने वाले छात्रों की संख्या सी में अभियोगिता परीक्षा में बैठने वाली संख्या का लगभग कितने परसेंट है। अब अप्रोक्स आपसे पूछा जा रहा है। तो डी में देखिए, डी में जो बैठे हैं बयालीस हज़ार पाँच सौ बैठे हैं, डी में बैठे हैं बयालीस हज़ार पाँच सौ, सी में, सी में बैठे हैं टोटल सत्रह हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार पाँच सौ।
क्वेश्चन दिया गया है कि बयालीस हज़ार पाँच सौ सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार पाँच सौ का कितने परसेंट है। देखिए परसेंटेज में का वाला नंबर जिसके साथ होगा वह संख्या आपकी नीचे आएगी, तो संख्या हमारा का दूसरी संख्या के साथ है। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें, बयालीस हज़ार पाँच सौ ऊपर आएगा, सत्रह हज़ार पाँच सौ नीचे आएगा। परसेंटेज के लिए गुना करेंगे आप सौ से, ये दोनों कटेंगे, जीरो से जीरो, पच्चीस से सात बार, पच्चीस से चार बार। अब इनकी मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच चौक बीस, चार दूनी आठ और दो दस, चार चौक सोलह और एक सत्रह, सत्रह सौ बटे सात, सात दूनी चौदह, तीन बचा, सात चौक अट्ठाईस, दो बचा बीस, यानी सात दूनी चौदह, तो दो सौ बयालीस दशमलव कुछ आएगा, लगभग आ रहा है आपका टू फोर्टी थ्री परसेंट। अब अगर आप अप्रॉक्स निकालेंगे तो टू फोर्टी टू पॉइंट कुछ आपका समथिंग आंसर आ रहा है, आंसर बनेगा टू फोर्टी थ्री परसेंट। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, शहर सी और डी में कुल अभियोगिता परीक्षा में बैठने वाले विद्यार्थियों की संख्या। सी और डी में, सी में टोटल बैठे हैं सत्रह हज़ार पाँच सौ प्लस डी में बैठे हैं बयालीस हज़ार पाँच सौ। कह रहा दोनों में बैठने वालों की संख्या अगर हम जोड़ेंगे, ज़ीरो ज़ीरो पाँच और पाँच दस, सात दो नौ और एक दस और ये छः, तो सी और डी में टोटल बैठे हैं हमारे साठ हज़ार। उसके बाद बोला जा रहा है कि ए डी ई से, ए डी ई का प्लस करेंगे, ए में चालीस हज़ार, डी में, ए में बैठे हैं चालीस हज़ार, चालीस हज़ार, डी में बैठे हैं बयालीस हज़ार पाँच सौ और ई में बैठे हैं पैंतीस हज़ार। अब इन तीनों का योग करना, ज़ीरो ज़ीरो पाँच सात चार चार आठ और तीन ग्यारह, तो यह आएगा हमारा एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ। अब साठ हज़ार और एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ का हमें रेशो निकालना है, तो दोनों का रेशो बनाते हैं, एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटेंगे, पाँच से एक सौ बीस बार, पाँच दूनी दस, एक बचा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच से डिवाइड कराएंगे चौबीस बार, पाँच चौक बीस और पाँच सत्ते पैंतीस, तो आंसर इसका आएगा ऑप्शन नंबर सी। मतलब दो, दो नंबर, दो साल के स्टूडेंट, दो शहरों के स्टूडेंट की कंपेयर अन्य तीन शहर के स्टूडेंट के साथ करा रहा है। रेशो में होता है जिस भी नंबर से कैंसिल हो उस नंबर से आपको कैंसिल करना है। नेक्स्ट, शहर बी से अभियोगिता परीक्षा में बैठने वाले छात्रों, छात्रों की संख्या का शहर ए में इस परीक्षा में बैठने वाले छात्र, छात्रों की संख्या से रेशो निकलवा रहा है। जैसे हमारा लास्ट क्वेश्चन था पिछले वाला, सेम उसी टाइप का हमारा अगला क्वेश्चन है। बी से अभियोगिता परीक्षा में अगर बी से देखेंगे तो बत्तीस हज़ार पाँच सौ, बी में आ रहा है बत्तीस हज़ार पाँच सौ, शहर ए में, शहर ए में पूछा जा रहा है, शहर ए में बैठे हैं चालीस हज़ार। अब इन दोनों का रेशो निकलवा रहा है, तो बत्तीस हज़ार पाँच सौ और चालीस हज़ार का अगर हम रेशो निकालें, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटेंगे, आप डिवाइड करें पाँच छः तीस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच अट्ठे चालीस, ज़ीरो, पाँच से तेरह बार और पाँच से सोलह बार। तो इस सवाल का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर बी। हमसे ओनली दो शहर यहाँ पे पूछे जा रहे हैं, उन दोनों शहर के टोटल स्टूडेंट का रेशियो यहाँ पे पूछा जा रहा है। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने। अगला क्वेश्चन हमें दिया गया है, शहर ई से अभियोगिता परीक्षा में बैठने वाले छात्रों की संख्या का सभी दिए गए शहरों में इस परीक्षा में बैठने वाली संख्या का लगभग कितने परसेंट है। ध्यान से देखें, शहर ई, शहर ई में बैठे हैं पैंतीस हज़ार, शहर ई में बैठे हैं पैंतीस हज़ार। उसके बाद बोला जा रहा है सभी शहर में, सभी शहरों में परीक्षा में बैठने वाला, अगर हम सभी शहरों का यहाँ प्लस करें तो चालीस हज़ार, चालीस और साढ़े बत्तीस, ये चालीस हज़ार हो गए, ये साढ़े बत्तीस हज़ार हो गए, ये साढ़े सत्रह हज़ार हो गए, ये बयालीस हज़ार पाँच सौ हो गए और ये पैंतीस हज़ार हो गए। देखिए इसकी कंपेयर कराई जा रही है टोटल शहरों के साथ, एक शहर की कंपेयर टोटल शहरों के साथ। प्लस करें ज़ीरो ज़ीरो पंद्रह, पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह, नौ और दो ग्यारह और पाँच सोलह और एक सत्रह, चार तीन सात और एक आठ, चार बारह तीन पंद्रह और एक सोलह, तो ये आ रहा है एक लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ। तो पैंतीस हज़ार की कंपेयर कराई जा रही है एक लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ। सबसे पहले इनका रेशो बना लें, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस ज़ीरो, पाँच तिया पंद्रह, एक बचा सात, सात पाँच तिया पंद्रह, दो बचा पाँच पंजे पच्चीस, पाँच से चौदह बार, पाँच से पाँच छः तीस, पाँच छः तीस, पाँच सत्ते पैंतीस। तो देखिए चौदह और सड़सठ नीचे आएगा परसेंटेज के लिए सौ से गुना, तो ये आएगा लगभग चौदह सौ बटे सड़सठ। अगर चौदह सौ को सड़सठ से डिवाइड करें, चौदह सौ को सड़सठ से, सड़सठ दूनी एक सौ चौंतीस, छः बचा ज़ीरो, छः बचा ज़ीरो, छः बचा और ना जाने की ज़ीरो, तो इसमें बीस पॉइंट कुछ आएगा, तो बीस पॉइंट समथिंग का आंसर आएगा इक्कीस परसेंट। ट्वेंटी से अबव है तो लगभग आएगा आपका ट्वेंटी वन परसेंट। तो देखिए क्वेश्चन में दिया गया शहर ई में, शहर ई में पैंतीस हज़ार है, टोटल शहरों का प्लस करेंगे तो एक लाख सड़सठ हज़ार पाँच सौ, परसेंटेज के लिए सौ से गुना। नेक्स्ट, अगला ग्राफ।
अगला ग्राफ आपको समझना है। अगला ग्राफ हमारा दिया गया है, नीचे दिए गए रेखा चित्रों में दो विभिन्न कंपनियों के विभिन्न विभागों में कार्यरत कर्मचारियों की संख्या सैकड़ों में। एक एक पॉइंट आपको ध्यान से देखना है। ये जितने भी नंबर आपको दिख रहे हैं ये सारे के सारे नंबर आपके सैकड़े में हैं। कह रहा है भली भांति अध्ययन करके कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, उनका अध्ययन हमें करना है। देखिए इसमें दो लाइन आपको मिलनी है, एक रेड लाइन और एक है ब्लू लाइन। एक रेड और एक ब्लू। रेड लाइन का अर्थ हुआ कंपनी ए, जहां पर रेड लाइन है वो कंपनी ए है और जो ब्लू लाइन है वो कंपनी बी है। तो रेड और ब्लू। आईटी, ये आईटी की बात हो रही है, ये एचआर की बात हो रही है, विपणन विभाग, वित्त विभाग और प्रशासन विभाग। इस तरीके से दो लाइन यहाँ ड्रॉ हो रही हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट में आपको बताया जा रहा है। तो आईटी में देखिए ध्यान से, अगर एक ही बात होगी तो 500 और ब्लू लाइन यानी बी की बात हो रही है 750। इस तरीके से आपको लाइन दी गई है। अब इनका अध्ययन करके हमें बताना है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कंपनी बी के विभाग में सबसे पहले हमें ग्राफ को समझना है। हमारे सामने ग्राफ दिया गया है, इस ग्राफ को आप ध्यान से देखें। ए और बी के विभिन्न विभागों में कर्मचारियों की संख्या, जैसा कि आईटी विभाग, एचआर विभाग, विपणन विभाग, वित्त विभाग, प्रशासन विभाग, ये विभाग हमारे सामने है। अब इन विभागों में आप ध्यान से देखें। पहला क्वेश्चन है कंपनी बी के विपणन विभाग में, कंपनी बी का विप, विप, विपणन विभाग, कंपनी बी ब्लू वाला है सात सौ, सात सौ हो गए। और बोला जा रहा है इस कंपनी में टोटल कर्मचारी, देखिए बी कंपनी में टोटल कर्मचारी, अगर बी कंपनी का आप ध्यान से देखें, बी कंपनी में साढ़े सात सौ और पाँच सौ, साढ़े बारह सौ, साढ़े बारह सौ और सात सौ, सारे नंबर जुड़ेंगे, सारे नंबर यहाँ जुड़ेंगे। चलो नीचे लिखते हैं, साढ़े सात सौ, सात पाँच सौ, सात सौ, साढ़े तीन सौ और दो सौ, साढ़े तीन सौ और दो सौ, ये सारे नंबर यहाँ प्लस होंगे। ज़ीरो, पाँच और पाँच दस, बारह, सात उन्नीस और तीन बाईस और दो चौबीस और एक पच्चीस। तो बी के विपणन विभाग की कंपेयर बी कंपनी में टोटल कर्मचारी के साथ करवा रहा है पच्चीस सौ। सबसे पहले आप रेशो बना लें। देखिए परसेंटेज का आंसर आप रेशो के बाद दे सकते हैं। जिस संख्या के साथ हमारा का लगा होता है वो संख्या नीचे आती है। सात ऊपर पच्चीस नीचे, सात ऊपर पच्चीस नीचे गुना सौ, ये कैंसिल होंगे तो हमारा आंसर आएगा ट्वेंटी एट परसेंट। तो इस सवाल का आंसर रहेगा इसमें option number B. Question number next, एक रेशो आपसे पूछा जा रहा है। देखिए हमसे एक रेशो पूछा जा रहा है। क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे, दोनों कंपनी के प्रशासन विभाग, दोनों कंपनी के प्रशासन विभाग में टोटल कर्मचारी 600, 200 प्लस 400, 200 प्लस 400 हम करेंगे तो 600 बने। दोनों कंपनी के क्वेश्चन दिया गया, दोनों कंपनी के प्रशासन विभाग में टोटल कर्मचारी 600, कह रहा है दोनों कंपनी के वित्त विभाग, वित्त विभाग की दोनों कंपनी, दोनों कंपनी का वित्त विभाग का अगर हम प्लस करेंगे तो ये बनेगा 800, यानी कि साढ़े तीन सौ और साढ़े चार सौ, ये बनेगा 800। अब इन दोनों में कंपेयर करा रहा है, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, दो से तीन, दो से चार, आंसर रहेगा तीन अनुपात चार। देखिए दो विभाग की कंपेयर दो विभाग के साथ करवा रहा है, आंसर आपको प्राप्त होगा थ्री रेशो फोर। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कंपनी ए के एचआर विभाग में, कंपनी ए का एचआर विभाग देखेंगे आप, company A, company A red colour है, एचआर विभाग 800, कंपनी ए के एचआर विभाग में 800 है। कंपनी बी के वित्त विभाग, कंपनी बी, बी का देखो ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन है साढ़े तीन सौ, तो बोला जा रहा है आठ सौ साढ़े तीन सौ का कितने परसेंट है, कितने प्रतिशत है। वापस दोबारा ध्यान से देखिए, वापस दोबारा ध्यान से देखिए, ए के एचआर विभाग में, ए का जो एचआर विभाग है, एचआर विभाग ए, ए रेड कलर है, ए का एचआर विभाग 800 है। आगे लिखा हुआ है बी का वित्त विभाग, बी का वित्त विभाग, बी कंपनी ब्लू लाइन और ब्लू लाइन हमारी साढ़े तीन सौ, तो पूछा जा रहा है आठ सौ साढ़े तीन सौ का कितने परसेंट है, तो 800 ऊपर आएगा। पहले इनका रेशो बना लो, रेशो जीरो से जीरो, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच से सोलह बार, सोलह ऊपर सात नीचे गुना सौ, ये आएगा सोलह सौ बटे सात, सात दूनी चौदह, दो बचेगा, सात दूनी चौदह, छः बचा, सात अट्ठे छप्पन, तो दो सौ अट्ठाईस पॉइंट कुछ आएगा, तो दो सौ अट्ठाईस पॉइंट कुछ का अर्थ हुआ दो सौ उनतीस। देखिए परसेंटेज के लिए सबसे पहले एक रेशो तैयार कर लें, पहले वाले की कंपेयर दूसरे वाले का, का वाली संख्या आपके नीचे आती है। नेक्स्ट, चलो अगला सवाल, अगला सवाल लिखा हुआ बी का आईटी विभाग, बी का आईटी विभाग आप ध्यान से देखेंगे, कार्यरत कर्मचारियों की संख्या में 20% वृद्धि हुई, तो बी, बी बिलो है साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ बी में है, और कह रहा है इसके बी के आईटी विभाग में 20% कर्मचारी बढ़ गए, इसका 20% करेंगे तो डेढ़ सौ, साढ़े सात सौ का बीस परसेंट करेंगे तो डेढ़ सौ, साढ़े सात सौ थे, डेढ़ सौ बढ़ के नौ सौ हो गए। पहले हमारे पास टोटल साढ़े सात सौ थे, अब कर्मचारी हो गए नौ सौ। आगे दिया गया है बी के आईटी विभाग और कंपनी ए के प्रशासन विभाग, कंपनी ए का प्रशासन विभाग, ए का प्रशासन विभाग, प्रशासन विभाग का मतलब रेड चार सौ, तो बोला जा रहा है इन दोनों के बीच में अंतर कितना है, इन दोनों के बीच में अंतर आ रहा है पाँच सौ। वापस दोबारा ध्यान से देखें, कंपनी ए के आईटी विभाग में साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ का बीस परसेंट करेंगे डेढ़ सौ, टोटल हो गए नौ सौ। और लास्ट में, लास्ट में पूछा जा रहा है बी के आईटी विभाग, बी का आईटी विभाग आपके सामने और प्रशासन विभाग। बी का प्रशासन विभाग का अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ब्लू है, रेड। बी का प्रशासन विभाग आप ध्यान से देखें, ए के प्रशासन विभाग रेड है 400, दोनों में डिफरेंस पूछा जा रहा है, 500 बनेगा। नेक्स्ट, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन दिया गया है, ए के सभी विभागों में कार्यरत कर्मचारियों का एवरेज कितना है। ए के सभी विभागों में कार्यरत कर्मचारी का एवरेज, तो ए देखिए रेड है, ए हमारा रेड है, ये आ रहा है 500, जोड़ें 500, ये आ रहा है 800, ये आ रहा है आपका 700, ये आ रहा है 350 और ये है आपका 200। सभी प्लस करेंगे 0 5 5 7 7 5 5 और 7 12 और 8 20 5 25। सभी जोड़ेंगे आप 15 8 5 13 7 20 5 25। हमारे पास टोटल है 5, 5 से डिवाइड करेंगे 5 एकम 5। वापस दोबारा ध्यान से देखें, देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि ए के सभी विभाग, ए के सभी विभाग अर्थात रेड, ये 500 है, ये 800 है, ये सात, ये 850, ये 850 लेना है। ऊपर वाला रेड है, ऊपर वाला आपका रेड था। वापस दोबारा ध्यान से देखें, ए का रेड देखिए 500, इसमें ध्यान से देखिए 800, इसमें लाइन ऊपर ऊपर रेड है 850, इसमें लाइन ऊपर है 450 और इसमें लाइन ऊपर है 400। इनको प्लस करेंगे 0 5 5 10, 8 5 13, 13 और 8 21, 4 25, 4 29 और 1 30, और बटे करेंगे 5, तो आंसर आएगा 600। इस सवाल का आंसर आएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। देखिए अगला ग्राफ आपके सामने है। देखो एक ग्राफ आपको दिया गया है, इस ग्राफ को ध्यान से देखिए। अर्जित लाभ करोड़ों में 2003, 4, 5, 6, 7, 8, इस तरीके से ग्राफ आपको दिया गया है। और इसमें हमारे देखिए तीन लाइन यहाँ पे आ रही हैं, तीन लाइन आ रही हैं, तीन कट आपको मिल रहे हैं ए बी और C, A B C, A B C, A B C, इस तरीके से आपको तीन कट यहाँ दिए गए हैं। सब कुछ लिखा हुआ है ये ए बी सी। तो ये जो आपका स्टार है वो ए, जो आपका ब्लू है वो बी, और जो आपका वर्ग है खाली वो सी है। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है 2008 में, देखिए 2008, ये 2008 है, ये 2008 है, ये हमारा 2008 है।
ये 2008 है। बोला जा रहा है, क्वेश्चन ध्यान से देखें, चलो और नीचे कर लेते हैं। ये ध्यान रखना है आपको 2008 है। चलिए ये 2008 है। क्वेश्चन बोला जा रहा है 2008 में तीनों कंपनियों के द्वारा अर्जित औसत लाभ बताओ। देखिए तीनों कंपनी का लाभ औसत पूछ रहा है, ये साढ़े चार सौ है, ये साढ़े चार सौ है, और इस कंपनी का देखेंगे तो यहाँ पे आ रहा है। ये लाइन अगर आप देखेंगे तो 400 पर है। तीसरी कंपनी देखिए खाली है और खाली हमारे सामने आ रही है साढ़े तीन सौ, इनको प्लस करेंगे तो बारह सौ, टोटल बारह सौ। और पूछा जा रहा है इनका एवरेज बताइए। एवरेज के लिए आपको तीन से भाग करना है तो ये आएगा 400 करोड़। अगर हमें इन तीनों का एवरेज निकालना है तो तीनों को, ये 2008 का आंकड़ा है, इन तीनों को प्लस करके आपको तीन से डिवाइड करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया गया है, निम्नलिखित में से किस वर्ष बी और तथा ए द्वारा अर्जित लाभ के बीच अंतर न्यूनतम है। बी और ए के बीच न्यूनतम अंतर पूछा जा रहा है। अब बी और ए के बीच में न्यूनतम अंतर देखेंगे तो यहाँ 50 है बी और ए के बीच। देखिए क्वेश्चन दिया गया बी और ए, बी और ए का अगर आप ध्यान से देखेंगे तो 50 करोड़ का अंतर है, और इसमें भी देखेंगे तो 50 करोड़ का अंतर है। ए और बी स्टार और ये 50, बोला जा रहा है अंतर सब सबसे कम है, इनमें अंतर ज़्यादा है। बी और ए का अंतर देखेंगे यहाँ भी ज़्यादा है, बी और ए का अंतर देखें इसमें सबसे कम है। यहाँ देखिए साढ़े तीन सौ है और यहाँ लगभग इनके बीच में तीन सौ पिछहत्तर, ये पच्चीस, ये पच्चीस है। यहाँ भी देखिए ज़्यादा है और इसमें भी ज़्यादा है तो पच्चीस। तो इस सवाल का आंसर आपको लगाना है बी और ए के बीच में सबसे कम अंतर आ रहा है 2007 में। तो इस सवाल का आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। देखिए कुल तीनों कंपनियों का कुल औसत लाभ सर्वाधिक रहा है। अगर सर्वाधिक लाभ आप चेक करेंगे, तीनों कंपनी का कुल सर्वाधिक लाभ, इनको जोड़ेंगे 400, 600, 800, इनका 800 आ रहा है, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन, तीन सौ, छः सौ और ढाई सौ। देखिए इन तीनों का हमारा 800 बनना है, साढ़े सात, साढ़े चार सौ और चार सौ, साढ़े आठ सौ। अगर इस कंपनी का देखेंगे तो ढाई सौ और तीन सौ, साढ़े पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ और साढ़े तीन सौ, नौ सौ, ये इससे ज़्यादा है। इस कंपनी का देखेंगे ढाई सौ और साढ़े तीन सौ, छः सौ और चार सौ, एक हज़ार, ये ज़्यादा है। इसका देखेंगे आप ध्यान से, इसका देखेंगे दो सौ पिछहत्तर, तीन सौ, पाँच सौ, चार सौ, नौ सौ। अगर आप इनका चेक करेंगे, देखिए सर्वाधिक योग हमारा इनका बनेगा, ये तीनों नंबर हमारे इससे ऊपर हैं, तो इस कंपनी, इस क्वेश्चन का आंसर आना चाहिए 2009।
सबसे बड़े देखिए आपके पास तीन नंबर है, ये तीनों नंबर हमारे बड़े हैं। अगर आप इन तीनों का योग चेक करेंगे तो इसका जो एवरेज है वो सबसे ज़्यादा मिलेगा 2009। तो आज की वीडियो को हम इसी क्वेश्चन के साथ समाप्त करते हैं। आज रेखा चित्र लाइन ग्राफ पर पूरा टॉपिक था। इसमें नंबर आपको काफ़ी बड़े बड़े नंबर दिए जा सकते हैं, उन नंबरों का अध्ययन करके आपको क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। लगातार आप हमारे एस चांद के ऑफिशियल YouTube channel से जुड़े रहें ताकि हर टॉपिक पर आपको वीडियो दी जा रही है। Thank you.